हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? काफ़ी दिनों बाद आपसे मुलाकात हो पा रही है, ठीक है। इसके लिए लिटिल बिट सॉरी, छोटी सॉरी है हमें, क्योंकि कुछ शेड्यूल इसी तरह से थोड़ा लिटिल बिट डिस्टर्बिंग था, तो इस वजह से हम लेक्चर अपडेट कर नहीं पा रहे थे, ठीक है। आज हम डिस्कस करेंगे हमारी सबसे पहला जो लेक्चर है, एक लिटिल बिट बिग गैप के बाद जो हमने फिर तैयार किया हमारी टीम ने, एज यूजुअल जो हमारी करंट अफेयर एक्सप्रेस है वो, ठीक है। तो सबसे पहले तो 8 मार्च 2018 की जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट न्यूज़ कौन सी है उसको अपन डिस्कस करेंगे। और एज यूजुअल जो हमारे हर लेक्चर के अंदर जो लेआउट रहता था वो किसी भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ से रिगार्डिंग रहता था। आज हमने लेआउट रखा है वुमेंस डे से, इंटरनेशनल वुमेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल 8 मार्च को, ठीक है। तो इससे रिगार्डिंग कुछ बातें हम करेंगे। तो सबसे पहले जितने भी फीमेल्स हैं, ठीक है, और स्पेशली जो महिलाएँ हैं उनको हमारी टीम की तरफ से बहुत बहुत वुमेंस डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। उनके लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आएँ, वो और ज़्यादा हाइट को टच करें, ठीक है। ये हमारी आशा उम्मीदें हैं। और होप सो कि आप वर्ल्ड की सभी वुमेंस अपने अपने सेक्टर में और ज़्यादा पार्टिसिपेशन देंगे। तो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले जो न्यूज़ है उसके अंदर हमने रखा है कि भाई ये एक कोट मान सकते हो आप, बट ये एक कोट नहीं है। तो क्या है फिर, कोट नहीं है तो ये एक कोट नहीं है, ये है पहली बात तो ये इंटरनेशनल वुमेन्स डे का सेलिब्रेशन कब से शुरू हुआ? तो इंटरनेशनल वुमेन्स डे के सेलिब्रेशन की बात मानी जाती है कि भाई 1909 से इसका सेलिब्रेशन शुरुआत हुआ, लेकिन ये अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। न्यूयॉर्क से इसके सेलिब्रेशन की शुरुआत हुई, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। अपने लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि अट्ठारह उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर के बाद में उन्नीस सौ सतहत्तर में क्या है, यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की जनरल असेंबली ने यह घोषणा कर दी कि हर साल 8 मार्च को किस रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा, इंटरनेशनल वुमेन डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा, ठीक है। किसने घोषणा कर दी? संयुक्त राष्ट्र संघ ने, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ जब किसी भी डे को सेलिब्रेट करता है तो उसकी थीम भी रखता है। तो इस साल की जो वुमेन्स डे है उसकी जो थीम है वो क्या है, times is now rural and urban activities activist transforming women's life. Time is now rural rural and urban activist transforming women's life, ठीक है। तो ये 2018 के जो वुमेन्स डे उसकी जो थीम है यूएनओ की तरफ से, तो ये पूछा जा सकता है, ठीक है। 2016 और 17 की जो थीम है उसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं, बस इतना याद रखना कि पचास परसेंट, पचास पचास परसेंट की भागीदारी की बात दोनों थीम्स के अंदर की गई कि भाई महिला और पुरुषों के हर काम के अंदर इक्वल भागीदारी हो, ठीक है। तो इस साल की जो थीम है वो क्या है, time is now rural and urban activist transforming women's life, that is the theme of 2018 international women's day, ठीक है।
इसके अलावा एक international children girl children day भी मनाया जाता है, वो मनाया जाता है ग्यारह अक्टूबर को, तो ये भी ध्यान रखना। और बात करें इंडिया के परस्पेक्टिव से, तो इंडिया का जो नेशनल गर्ल चिल्ड्रन डे मनाया जाता है वो चौबीस जनवरी को मनाया जाता है। तो ये कुछ फैक्चुअल पॉइंट्स है, होप सो आप सभी को याद रखेंगे, ठीक है। अगली जो न्यूज है वो इंपॉर्टेंट न्यूज है और वो क्या है, एनिमल वेलफेयर बोर्ड, ठीक है। एनिमल वेलफेयर बोर्ड के बारे में बात करेंगे, क्यों चर्चा करेंगे ये भी अपन बताएँगे। तो एनिमल वेलफेयर बोर्ड की पहले बात तो स्थापना कभी 1960 का जो prevention of cruelty to animals जो एक्ट है, prevent the prevention of cruelty to animal PCA act, PCA act के तहत इसकी स्थापना हुई है। किसकी? Animal welfare board of India की, ठीक है। ये काम क्या करता है, इसका नाम से पता चल रहा है कि एनिमल्स के वेलफेयर के लिए काम करता है, ठीक है। और ये कैसी बॉडी है, तो एक सैचुरेटरी बॉडी ये है। कौन शुरुआत में कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता था, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। ये पहले फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर में आता था, फिर 1990 में इसको ट्रांसफर कर दिया और ये किसके अंडर में आने लग गया अब, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, पर्यावरण मंत्रालय के अंडर में आता है। कौन? Animal welfare board of India, ठीक है। इसके अंदर अट्ठाईस मेंबर होते हैं और कितने साल का उनका कार्यकाल होता है, तीन साल का उनका कार्यकाल होता है, ठीक है। और ये अपने बता दिया कि इनका काम क्या है कि वही कार्य एनिमल वेलफेयर से संबंधित कार्य करना, और ये एडवाइजरी बॉडी है, सैचुरेटरी और एडवाइजरी बॉडी ये है। इसके अलावा जो ओवरसीज विदेशी जो एनिमल एनिमल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है और वो भारत में काम करना चाहते हैं तो उनको भी परमिशन कौन देता है, animal welfare board of India. अब इसकी चर्चा हम क्यों कर रहे हैं, तो इसकी चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसका जो हेडक्वार्टर है, किसका headquarter, animal welfare board of India का जो हेडक्वार्टर है वो वो शिफ्ट किया जा रहा है। पहले इसका हेडक्वार्टर था वो था चेन्नई में, और अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर, हरियाणा के बल्लभगढ़ में इसको शिफ्ट कर दिया है। क्यों शिफ्ट किया गया है कि भाई एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री से बेटर कोऑर्डिनेशन के लिए। तो अपने को A W B I animal welfare board of India के बारे में कुछ फैक्चुअल बातें याद रखनी है कि पीसी एक्ट के तहत उन्नीस सौ साठ में इसकी स्थापना हुई, सैचुरेटरी बॉडी, अट्ठाईस मेंबर होते हैं, तीन साल कार्यकाल होता है, ठीक है। और अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, चेन्नई की जगह हरियाणा के बल्लभगढ़ में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। अगली जो न्यूज है वो क्या है, सुगत यात्रा मोबाइल ऐप। सुगत यात्रा मोबाइल एप्लीकेशन, पहली बात तो क्या है कि ये किसने जारी किया है, national highway authority of India ने इसको जारी किया है, N H A I, national highway authority of India ने इसको जारी किया, यानी कि हमारी जो रोड मिनिस्ट्री है उसने इसको जारी किया। किस, क्यों कि जो हाईवे का यूजर है, जो हाईवे पर चलते हैं, उनको एम्पावर करने के लिए ये ऐप जारी किया है, सुगत यात्रा ऐप, कि भाई अगर मान लो हाईवे पर आपको कुछ लगता है कि मान लो कहाँ पर पाथ होल है या खड्डा वड्डा है, तो आप उस ऐप पर जाकर के अपने मोबाइल में डाउनलोड करो और आप गवर्नमेंट को बता सकते हो कि मैं इस हाईवे पर चल रहा हूँ और इस हाईवे पर खड्डे हैं या फिर ये ट्रेवल की दृष्टि से सही नहीं है, ठीक है, ये, ये इन इन परेशानियों का सामना मुझे करना पड़े। इसके अलावा आप मान लो टोल पर चलने के लिए, टोल क्रॉस करने के लिए फास्ट टैग भी यहाँ से परचेज कर सकते हो आप। तो ये अपने को ध्यान रखना है कि सुखद यात्रा मोबाइल ऐप किससे रिलेटेड है, नेशनल हाईवे से रिलेटेड है, ठीक है। अगली जो न्यूज़ है वो क्या है, GM soyabean से रिलेटेड इशू है, बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, क्योंकि जीएम जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है उससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन हो इंपॉर्टेंट बन जाता है। पहली बात तो ये जीएम क्रॉप होती क्या है ये थोड़ा देखते हैं। जीएम क्रॉप का मतलब होता है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, ठीक है। जेनेटिकली मतलब आनुवांशिक रूपांतरित फसलें। आनुवांशिक रूपांतरित फसलें कैसे कि मान लो कोई भी ऑर्गेनिज्म है और उस ऑर्गेनिज्म के अंदर होता है कोशिका और कोशिका के अंदर होता है केंद्रक और उस केंद्रक के अंदर होता है क्रोमोसोम और उस क्रोमोसोम के अंदर होते हैं डीएनए और डीएनए में होते पाए जाते हैं क्या जीन। तो अगर मान लो उसके डीएनए के जीन में कुछ बदलाव कर दें, ठीक है, और अगर मान लो अपन बदलाव करेंगे तो अच्छे के लिए करेंगे, तो फसलों का जो पादपों का डीएनए है उसके जीन के अंदर कुछ बदलाव अपन कर दें और उससे कोई नया पादप बनाए उसी जाति का, जैसे सोयाबीन, तो उसको बोलेंगे GM crop, genetically modified crop, ठीक है। पहली बात तो ये। दूसरी बात क्या है कि इंडिया के अंदर अभी तक एक ही फसल को अनुमति है और वो फसल का नाम क्या है, कपास। कपास को ही केवल, कॉटन को ही केवल अप्रूव्ड है इंडियन गवर्नमेंट से लीगली, जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के लिए अवेलेबल है, ठीक है। इसके अलावा उसको बीटी कॉटन बोलते हैं, वो कौन से इंसेक्ट के लिए, बेसिलस थुरिजेंस के लिए, तो बीटी कॉटन उसको बोलते हैं। इंडिया के अंदर और कोई किसी भी क्रॉप को मंजूरी नहीं दी गई है, हालाँकि मस्टर्ड सरसों को मंजूरी देने की बात चल रही है लेकिन अभी नहीं दी। सोयाबीन का क्या इशू है कि अभी अभी रिसेंटली जो हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है उसने director general of foreign trade DGFT को कहा है कि भाई ये आप सोयाबीन का जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है उसका जो बीज है आप इंपोर्ट कर रहे हैं, क्यों इंपोर्ट कर रहे हैं, आपको परमिशन तो मिली नहीं है। तो इसको परमिशन कौन देता है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप को प्रमोशन परमिशन कौन देता है, कौन सी बॉडी, उसकी बात भी अपन करेंगे, जीईएसी, ठीक है। जेनेटिकल इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी एक होती है, वो क्या होती है उसके बारे में अपन देखेंगे। तो ये जेनेटिकली मॉडिफाइड सोयाबीन क्या है इसको लिटिल बिट अपन डिस्कस करते हैं, ठीक है। जेनेटिकली मॉडिफाइड सोयाबीन है कि वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा मोस्ट वाइडली यूजेज प्लांट है, ठीक है। और इसकी शुरुआत कब से हुई, उन्नीस सौ छियानवे से हुई, ठीक है, उन्नीस सौ छियानवे से इसको हुई। इसके अंदर क्या बदलाव किया गया है कि भाई एक इसको राउंड रेडी आर आर, जैसे बीटी कॉटन बोलते हैं ना, बेसिलस थुरिजेंसन, इसी तरह सोयाबीन को बोलते हैं R R soybean, round ready round up ready soybean, ठीक है। अब इसका और नॉर्मल सोयाबीन की जो फॉर्मल सोयाबीन क्रॉप उसके अंदर क्या अंतर होता है, तो इसके अंदर क्या होता है कि जो सोयाबीन की जो क्रॉप है उसके अंदर एक जीन इंट्रोड्यूस करा दिया जाता है और उस जीन का नाम है सी पी फोर, ठीक है, C P four Agrobacterium species का जो सी पी फोर है वो जीन इसके अंदर इंसर्ट करा दिया जाता है और वो इससे क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है कौन से हर्बिसाइड से, जो राउंड अप है, राउंड अप है, ठीक है, शाकनाशी, जो राउंड अप शाकनाशी उससे प्रोटेक्ट करता है किसको, सोयाबीन को, ठीक है। तो अपने को ध्यान रखना है कि राउंड अप से कौन से साख से इसको प्रोटेक्ट करता है हर्बिसाइड से, ठीक है। जो नॉर्मल जो सोयाबीन है वो किस ग्लाइकोफास्फेट होता है, उसमें ग्लाइफास्फेट होता है। डीएनए का जो नॉर्मल सोयाबीन है उसका जो डीएनए है वो ग्लाइकोफास्फेट के लिए सेंसिटिव होता है, लेकिन जो ये राउंड अप रेडी जो सोयाबीन है उसका डीएनए इसके लिए सेंसिटिव नहीं होता, ठीक है। तो ये कुछ इश्यू है इसके बारे में कि उन्नीस सौ छियानवे से इसकी शुरुआत की। अपन ने बताया था कि भाई एक कमेटी होती है जो इंडिया के अंदर अप्रूव करती है कि भाई कौन सी क्रॉप है वो जेनेटिकली मॉडिफाइड लॉन्च की जाए कौन से, तो उस कमेटी का नाम है G A C, genetically engineering appraisal committee. बोलो क्या, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी, ठीक है। कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आती है? पहली बात तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंडर में ही आती है, ठीक है। ये सारे के सारे रेगुलेट करती है, रूल ऑफ मैन्युफैक्चर का भी, इंपोर्ट का भी, एक्सपोर्ट का भी, स्टोरेज का भी, सब का है। कौन से एक्ट के तहत ये बनी है? तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ छियासी के तहत इसका निर्माण हुआ है। किसका? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी का, ठीक है। ये सारा का सारा काम देखती है कौन? जेनेटिकल इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी, यानी फील्ड ट्रायल को भी देखता है, ठीक है। फील्ड ट्रायल यानी कोई भी जीएम क्रॉप है तो उसका ट्रायल तो करना पड़ेगा ना, तो उसको कौन देखती है? जेनेटिकल इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी। तो ये सारी बात इससे रिगार्डिंग अपने को क्या ध्यान रखनी है। अगली जो न्यूज़ है, अगली जो है वो उसके अंदर कुछ फैक्ट्स हैं, ठीक है। प्रिलिमिनरी एग्जाम के हिसाब से फैक्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट. पहले जो फैक्ट है वो क्या है कि अभी इंडियन गवर्नमेंट ने इम्प्रिंट इंडिया के लिए फंड रिलीज किया, यानी कि अपन उसको बोल सकते हैं इम्प्रिंट इंडिया टू। तो अपने लिए ये ज़रूर इंपॉर्टेंट है कि भाई इम्प्रिंट इंडिया टू के लिए कितना फंड रिलीज किया। अपने लिए इंपॉर्टेंट है कि भाई ये इम्प्रिंट इंडिया है क्या। तो इम्प्रिंट इंडिया आईआईटी और आई आई I S C का एक जॉइंट कोलेबरेटिव इनिशिएटिव है, ठीक है। किसके लिए? कि इंडिया के अंदर रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। इस इंडिया के अंदर साइंटिफिक रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए कौन-कौन से क्षेत्र में साइंटिफिक रिसर्च की जा सकती है उसको फंड प्रोवाइड कराने के लिए, ठीक है। और रूरल और अर्बन एरिया के जो लिविंग है उनके ऊपर रिसर्च का क्या इम्पैक्ट हो सकता है, क्या उनका वेलफेयर किया जा सकता है, उससे रिलेटेड ये प्रोग्राम इंडियन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था 2015 में। उसने मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, मानव संसाधन मंत्रालय और department of science and technology, ठीक है। तो दोनों मिनिस्ट्री इसके कोऑर्डिनेटिव है इम्प्रिंट इंडिया। तो अपने को ध्यान रखना है कि भाई पान इंडिया आईआईटी और आईएससी का जॉइंट इनिशिएटिव है, कोलेब्रेशन है रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए, इमीडिएट रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए और फंड प्रोवाइड कराने के लिए, ठीक है। Improving research and innovation technology in India, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म। अगली जो न्यूज है वो क्या है कि European Bank of Reconstruction and Development EBRD, क्या? European Bank of Reconstruction and Development, European Bank of Reconstruction and Development का मेंबर बन गया हमारा इंडिया उनहत्तर नंबर का, तो ठीक है। तो इस European Bank of Reconstruction and Development के बारे में बात कर लेते हैं। European Bank of European Bank of Reconstruction and Development, पहली बात तो यह है कि ऐसा नहीं है कि यूरोप के अंदर ही काम करता है, सारे विश्व के अंदर ये काम करता है, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि इसके मेंबर वही कंट्री बन सकते हैं जहाँ पर डेमोक्रेसी हो, ठीक है, डेमोक्रेसी वाले कंट्री इसके मेंबर बन सकते हैं। खास बात इसकी है, इसके जो टॉप लेवल बॉडी होती है वो गवर्निंग, गवर्निंग काउंसिल होती है और उसके मेंबर कौन होते हैं, हर देश का जो सेंट्रल बैंक है उसका गवर्नर। जैसे हमारे देश से कौन रिप्रेजेंट करेगा तो उर्जित पटेल जी इसको रिप्रेजेंट करेंगे इसकी गवर्निंग काउंसिल को, क्योंकि आरबीआई हमारा टॉप लेवल का बैंक, ठीक है। तो ये अपने को ध्यान रखना है कि European Bank of Reconstruction and Development का मेंबर बन गया है कौन, हमारा इंडिया सिक्सटी नाइन्थ नंबर का मेंबर बना है, ठीक है। इसके अलावा जो अगली न्यूज़ है वो क्या है कि दिल्ली इंटर इंदिरा हमारा जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसको कैटेगरी मिली है airport council of international A C I के जो एक सर्वे होता है एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा एक सर्वे किया गया है, ठीक है। किस कैटेगरी में, एयरपोर्ट हैंडलिंग कैटेगरी में, ठीक है, एयरपोर्ट हैंडलिंग कैटेगरी में टॉप लेवल पर आया हमारा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है। और हमारा जो छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है मुंबई का, वो best airport for customer experience, world का सबसे बेस्ट एयरपोर्ट एयरपोर्ट है कस्टमर एक्सपीरियंस के हिसाब से, कौन, छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और हैंडलिंग के मामले में कौन टॉपर है, तो ये गर्व की बात हो सकती है हमारे इंडिया के लिए कि हैंडलिंग के मामले में हमारे इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट और कस्टमर सर्विस या कस्टमर एक्सपीरियंस के मामले में हमारा Mumbai Chhatrapati Shivaji international airport world में टॉप लेवल पर है, सबसे बेस्ट है। ये इंटर एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल की रिपोर्ट में एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, और ये लगभग एक सौ छिहत्तर देशों में के उन्नीस सौ बावन एयरपोर्ट्स को इस लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया गया है, तो ये अपने को ध्यान रखना है, that is very good news. इसके अलावा अगली जो न्यूज़ है कि हाँ, ये हम एलन मस्क भाई की जो स्पेस एक्स कंपनी है उसका एक रॉकेट है फॉल्कन, ठीक है, फॉल्कन नाइन, तो उसने अभी अपना पचासवां सैटेलाइट लॉन्च कर दिया है, ठीक है, पचास के जी पचासवीं फ्लाइट भरी इस फॉल्कन नाइन ने, ठीक है, और his past इस पास्ट सैटेलाइट को लॉन्च किया। तो फॉल्कन नाइन रॉकेट पहली बात तो क्या है, एक लॉन्चिंग व्हीकल है। क्या है, लॉन्चिंग व्हीकल है। कौन सी कंपनी का, स्पेस एक्स। स्पेस एक्स क्या है, एक प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, एलन मस्क की 2002 में ये बनी थी। फॉल्कन रॉक नाइन रॉकेट के लिए दो खास बात है, एक तो इसके अंदर डबल फ्यूल यूज किया जाता है, ठीक है, टू स्टेज फ्यूल इसके अंदर यूज किया जाता है। दूसरी खास बात क्या है कि इसको रीयूज भी किया जाता है, यानी कि ये रीफ्लाइट कर सकता है, फॉल्कन नाइन रीफ्लाइट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो अगली न्यूज़ है वो क्या है, श्रीलंका के अंदर नेशनल इमरजेंसी इम्पोज कर दी गई और 10 दिन के लिए मिनिमम रहेगी। क्यों इम्पोज की है, क्योंकि डिस्प्यूट हो गया सिन्हाली और मुस्लिम कम्युनिटी के बीच। सिन्हाली और मुस्लिम कम्युनिटी, और ये माना जाता है कि भाई तीन तीसरी चौथी शताब्दी के अंदर ये सिन्हाली भारत के अंदर ही रहते थे विजय एम्परर के एम्परर के अंडर में, लेकिन अब वो बाद में श्रीलंका में ट्रांसफ़र हो गए, ठीक है। लगभग पिचहत्तर परसेंट पॉपुलेशन सिन्हाली की है, तो वहाँ पर इन दोनों के बीच में दंगे छिड़ गए, इसलिए श्रीलंका में क्या नेशनल इमरजेंसी इम्पोज कर दी गई, ठीक है। तो that is our two days न्यूज़ एडिशन। होप सो आप सबको पसंद आएगा और हम आगे भी इसको कंटिन्यू करते रहेंगे। आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हाँ, आपके कोई भी सजेशन हो, कोई भी आइडियाज़ हो तो वो हमारी टीम से ज़रूर शेयर करें, हम ज़रूर आपके आइडिया को कंसिडर करेंगे। Thank you, thank you so much.